नमस्ते, मेरा नाम है डॉक्टर रुचि अग्रवाल और मैं एक कंसल्टेंट डर्मेटोलॉजिस्ट हूँ। मेरा एक्सपीरियंस लगभग 20 सालों से ज़्यादा का है और मैं सत्या एस्थेटिक्स में प्रैक्टिस करती हूँ, जिसकी ब्रांचेस दिल्ली और गुड़गांव में हैं। हमारे इस चैनल पे हम इंफॉर्मेटिव वीडियोस बनाते हैं स्किन की दवाइयों के बारे में, स्किन की बीमारियों के बारे में और स्किन के अलग अलग ट्रीटमेंट्स के बारे में। हमारे देश में 130 करोड़ से ज़्यादा की पॉपुलेशन है और सब लोगों को एक स्किन के डॉक्टर यानी कि एक चर्म रोग विशेषज्ञ के पास जाकर उनसे सलाह लेने की सुविधा नहीं है। इस चैनल के थ्रू हम सब लोगों तक पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग स्किन की सही जानकारी जान पाएँ और उनको सही इलाज मिले। तो आज मैं जिस दवाई के बारे में बात करने जा रही हूँ, ये मैंने अपने 20 सालों से ज़्यादा की स्किन वाली डर्मेटोलॉजी वाली प्रैक्टिस में कभी भी यूज़ नहीं की है। इनफैक्ट जो लोग इसको यूज़ कर रहे होते हैं उनको इस दवाई से कभी ना कभी परेशानी होने लगती है, तो मैंने ये दवाई छुड़वाई ज़्यादा है, लिखी कभी नहीं है। जी हाँ, इस दवाई का नाम है Surfaz sn cream. ये एक बहुत पुरानी दवाई है, बहुत लोगों के घर में ये आमतौर पर शायद बाथरूम के शेल्फ में रखी हुई मिल जाएगी और आप किसी भी केमिस्ट के पास जाओ, I think all over India Surfaz SN cream मांगेंगे तो आपको आसानी से मिल जाएगी। परंतु क्या यह दवाई लगाना ठीक है? जी नहीं, ये बिल्कुल ठीक दवाई नहीं है। इनफैक्ट अगर मुझसे कोई पूछे तो मैं इस दवाई का प्रोडक्शन ही बंद करा दूं, बट ऑब्वियसली यह मेरे बस की बात नहीं है। मैं आपको केवल इस दवाई से होने वाले फ़ायदे और नुकसान दोनों के बारे में बताती हूँ। तो फ़ायदा इस दवाई का केवल ये है कि जो भी आपके सिम्टम्स हैं वो बहुत जल्दी बैठ जाते हैं, छिप जाते हैं, यानी कि आपको इस दवाई को लगा के बहुत जल्दी आराम पड़ जाएगा। परंतु क्या ये दवाई आपकी एक्चुअल परेशानी को ठीक कर सकती है? उसके बहुत ही कम चांसेस हैं, क्योंकि यह दवाई अक्सर लोग केमिस्ट से या जनरल फिजिशियन से पूछ के लेते हैं, जो बिना कोई डायग्नोसिस बनाए आ, आप जा आप जाके पूछेंगे कि मुझे जांघों में खुजली हो रही है या मुझे आ, ये बस एक खुजली की दवाई दे दो, मैं बता नहीं सकता मुझे कहाँ खुजली है, तो लोग समझ जाते हैं कि शायद ये प्राइवेट पार्ट्स में या जेनिटल एरिया में किसी इचिंग की बात कर रहे हैं एंड जनरली यह दवाई या इस जैसी कोई और दवाई आपको पकड़ा दी जाती है। तो इस तरह की दवाइयाँ, इसमें हमारी ये तो आती ही है जिस दवाई की मैं बात कर रही हूँ, यानी कि Surfaz sn। इसके अलावा न्यूफोर्स जी एम और आपकी पैंडर्म, क्वाड्रिडर्म, फोडर्म या फिर बेटनोवेट सी, इस तरह की बहुत सारी दवाइयाँ हैं जो आम तौर पर आपको केमिस्ट से केवल आप एक खुजली की दवाई पूछने जाएंगे और ये दवाई आपको पकड़ा दी जाती हैं। मैं यह नहीं कहूँगी कि सारे केमिस्ट या सारे जनरल फिजिशियंस ये दवाई पकड़ाते हैं, बट हाँ, एक लार्ज मेजॉरिटी को नहीं पता है कि ये दवाई नुकसान कितने कर सकती है। कोई भी आपको गलत इंटेंट से ये दवाई नहीं दे रहा है, बट इस दवाई का कॉम्बिनेशन ही ऐसा है जो आपको लॉन्ग टर्म में परेशानी ज़्यादा कर सकता है। तो इस दवाई के तीन कंपोनेंट्स हैं। क्लोट्रिमाजोल जो एक एंटीफंगल है, परंतु एक बहुत पुराना एंटीफंगल है जो अभी फंगस पे बहुत कम काम कर पाता है। दूसरा कंपोनेंट है बेक्लोमेथासोन डाइप्रोपियोनेट जो एक स्टेरॉयड है, एंड इसमें जो भी आपको फ़ायदे हो रहे हैं आप मान के चलिए केवल इस स्टेरॉयड कंपोनेंट से आपको इस दवाई से सिम्टम्स में मदद मिल रही है। और तीसरा कंपोनेंट है नियोमाइसिन। नियोमाइसिन एक एंटीबैक्टीरियल है, परंतु यह एंटीबैक्टीरियल भी एक बहुत बहुत पुराना एंटीबैक्टीरियल हो गया है जो अब काफ़ी इनइफेक्टिव हो गया है। एंड अगर क्लोट्रिमाजोल और नियोमाइसिन इतने पुराने नहीं भी हुए होते तो भी जब हम स्टेरॉयड के कॉम्बिनेशन में किसी और दवाई को डालते हैं तो मैक्सिमम इफ़ेक्ट स्टेरॉयड का आता है और बाकी दवाइयाँ एक बहुत ही माइनर सा रोल ले लेती हैं जिनका बहुत ही मिनिमम फ़ायदा होता है। तो आप इस दवाई को एक एंटी फंगल क्रीम समझ के दांत खाज खुजली में अगर यूज़ कर रहे हैं तो आप समझ लीजिए आप एक लंबी परेशानी को इनवाइट कर रहे हैं। जांघों में अक्सर दाद बहुत कॉमन है। दाद के अलावा यहाँ पे कैंडिडा एक दूसरी तरह का फंगल इन्फेक्शन भी हो जाता है। इसके अलावा यहाँ पे जांघें लग सकती हैं। जांघें लग सकती हैं मतलब जब आप चलते हैं तो कई बार आपकी जो थाइस हैं वो आपस में टकराती हैं और उसके कारण वहाँ की स्किन थोड़ी सी छिल जाती है, जिसके कारण वहाँ पे इन्फ्लेमेशन या इरिटेशन हो सकता है। कभी-कभी जांघों में एक और परेशानी जो देखने में आती है वो है फोड़े फुंसी दाने। तो इन सभी परेशानियों में Surfaz sn अगर आप लगाते हो तो आपको टेम्प्रेरी रिलीफ मिलने वाला है कि मे बी आपने सुबह लगाई और आपको शाम तक आराम है, या आपने रात को लगाई और आप सुबह नॉर्मल फील कर रहे हो। परंतु यह केवल आपके बेक्लोमेथासोन डाइप्रोपियोनेट स्टेरॉइड के एंटी इन्फ्लेमेटरी इफ़ेक्ट से आ रहा है, यानी कि वो वहाँ पे सब कुछ जो भी आपके इन्फ्लेमेशन के फीचर्स हैं जैसे पेन, स्वेलिंग, इचिंग, रैश, उन सबको बिठा देता है। बट जब वहाँ पे एंटी इन्फ्लेमेटरी एक्शन हो रहा है तो वहाँ की स्किन की इम्यूनिटी भी कम हो रही है। वहाँ की स्किन जो उस कीटाणु से फाइट करने की कोशिश कर रही थी, चाहे वो फंगस का था चाहे वो बैक्टीरियल था। आपकी स्किन, आपकी बॉडी की इम्यूनिटी वहाँ पे उस कीटाणु से फाइट कर रही थी कि उसको वो उसको हटाना है। बट अब जब हमने ये दवाई लगा ली तो अब स्किन भी उस इन्फेक्शन से फाइट नहीं कर पाएगी क्योंकि वहाँ पे इम्यून सेल्स भी कम हो गए हैं। तो फाइनली होगा क्या कि आपकी जो एक्चुअल परेशानी है वो ठीक नहीं होगी, उसके केवल सिम्टम्स मास्क हो जाएंगे, पर आपको आराम पड़ जाएगा और आपको लगेगा कि हाँ यह दवाई काम कर रही है। या तो आप इस दवाई को लगा के छोड़ दोगे दो चार दिन, एंड हो सकता है आपकी कोई टेम्प्रेरी सी प्रॉब्लम थी, जैसे कि बस रगड़ लग गई थी तो आपको आराम पड़ गया, आपने दवाई एक तरफ रख दी, अब आप इस दवाई को यूज़ नहीं कर रहे हैं। ऐसे में तो ठीक है, इस दवाई से आपको बहुत ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट्स होने के चांसेस कम हैं। परंतु अगर कोई क्रॉनिक इन्फेक्शन है, जैसे अगर आपको एक्चुअली वहाँ फंगल इन्फेक्शन ही हुआ होता, या आपकी थाइस मोटी हैं और अक्सर लग जाती हैं, अक्सर छिल जाती हैं और आप इस दवाई को लगाते रहते हैं, तो फाइनली इस दवाई के साइड इफ़ेक्ट्स आपको किसी ना किसी पॉइंट पे पता चलने लगेंगे। तो लॉन्ग टर्म यूसेस जो स्टेरॉइड्स हैं वो काफ़ी काफ़ी ज़्यादा डैमेज कर देते हैं स्किन को। आपकी स्किन पतली हो जाती है, स्किन में अट्रोफी हो जाती है, जिसके कारण आपकी स्किन में जो नेचुरल एक तरह की फर्मनेस होती है कि वो किसी भी तरह की रगड़ को झेल पाए या किसी भी तरह के आ, आ, बाहर के एनवायरनमेंट के असॉल्ट को झेल पाए, वो नहीं झेल पाती। आपकी स्किन में नसें दिखने लगेंगी, आपकी स्किन पतली हो जाएगी, स्ट्रेच मार्क्स दिखने लगेंगे एंड वापस रगड़ लगेगी तो अब की बार आपकी स्किन पक्का छिल जाएगी। मतलब स्किन ख़राब हो गई है, स्किन में जान नहीं रह गई है, स्किन में कोई भी तरह के इन्फेक्शंस भी जल्दी से हो सकते हैं कि अगर आप ये दवाई लॉन्ग टर्म तक लगा रहे हैं, वहाँ की स्किन की इम्यूनिटी बिल्कुल ख़त्म हो गई, वहाँ पे बड़े बड़े फोड़े, बिल्कुल पस वाले दाने बन सकते हैं। कोई भी इन्फेक्शन वहाँ पे गया नहीं है, बस छुपा हुआ है, वो और स्किन को इन्वॉल्व करे जा रहा है। और आप पहले हो सकता है ज़रा सी जगह पे दवाई लगाते थे और अब आपको बड़ी बड़े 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 पैचेस पे दवाई लगानी पड़ी है। तो मतलब इवेंचुअली आपको इस दवाई से फ़ायदा होएगा, इसके पाँच परसेंट चांस हैं, नुकसान होएगा इसके नाइन्टी फाइव परसेंट चांस हैं। इसीलिए मैं यह वीडियो केवल अवेयरनेस के लिए बना रही हूँ, क्योंकि मैंने देखा है इंटरनेट पे भी लोग इस दवाई को पता नहीं किस तरह से बेच रहे हैं। बेच नहीं रहे हैं, वो केवल अपना चैनल चला रहे हैं, पर वो इस तरह से इसके कैप्शंस बना रहे हैं कि यह दवाई लगा लोगे तो दस दिन में आपकी सबसे पुरानी दांत खात खुजली सब चला जाएगा। यह बिल्कुल गलत है। अगर आप स्किन से रिलेटेड कोई भी चीज़ जानना चाहते हैं तो वो एक स्किन का डॉक्टर यानी कि एक डर्मेटोलॉजिस्ट ही हो सकता है। आप रैंडम इन्फ्लुएंसर्स या फिर फार्मेसी वाले बंदे या इनफैक्ट मैं विद रिस्पेक्ट कहना चाहूँगी कि जो दूसरी स्पेशलिटी के डॉक्टर्स हैं वो भी स्किन की दवाइयाँ ना ही प्रिस्क्राइब करें, ना एडवाइस करें, अनलेस उनको पक्का पता है कि यह दवाई एक्चुअली इफ़ेक्टिव है या एक्चुअली उसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं हैं और वो आ, केवल अपने पेशेंट की भलाई के लिए कि चलो इसको एक और डॉक्टर की फ़ीस नहीं देनी पड़ेगी, यह सोच के वो दवाइयाँ प्रिस्क्राइब ना करें। तो सही जानकारी से आपको गलत अपने साथ कोई भी साइड इफ़ेक्ट्स होने से, अपने साथ कोई भी परेशानी होने से बचाव हो सकता है। तो हम इस चैनल पे जो भी इंफॉर्मेशन देते हैं वो जेन्युइन होती है और आपकी भलाई के लिए होती है। हमारा चैनल ज़रूर Subscribe करें और आपको सही इन्फॉर्मेशन आगे मिलती रहेगी। तो Surfaz sn cream एक ऐसी क्रीम है जो कोई भी डर्मेटोलॉजिस्ट नहीं प्रिस्क्राइब करेगा क्योंकि इसका कॉम्बिनेशन बहुत गलत है। अगर आपको जांघों में कोई भी परेशानी है तो अक्सर आपको एक प्लेन एंटी फंगल दवाई की ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। कभी-कभी केवल अगर जांघें लग रही हैं तो आपको सिंपल एक अच्छी सी मॉइस्चराइजिंग क्रीम अगर आप वहाँ लगा लेंगे या केवल कोकोनट ऑयल भी आप वहाँ लगा लेंगे तो आपको ज़्यादा आराम पड़ेगा, कोई नुकसान नहीं होगा। एंड अगर आपको वहाँ पे कोई फोड़े फुंसी हो रहे हैं तो कुछ सिंपल जैसे सोफ्रामाइसिन अगर आप लगा रहे हैं तो आपको नुकसान नहीं होगा। तो ये दवाइयाँ हैं जो मैं कहूँगी कि हाँ, आप अपने आप लगा सकते हो घर पे, अगर आप एक डॉक्टर के पास, एक स्किन के डॉक्टर के पास नहीं जा पा रहे हैं। नहीं तो अपनी स्किन से खिलवाड़ मत करें। अगर आपने हमारे चैनल Subscribe नहीं किया है तो अभी कर लीजिए, जिससे कि आपको ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आगे भी मिलते रहें। और अगर आपके कोई भी क्वेश्चंस हैं या कमेंट्स हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन करें। अगर आप भी Surfaz sn यूज़ कर चुके हो और अगर आपको इससे कोई भी परेशानी हुई है या नहीं भी हुई है तो भी प्लीज़ मुझे ज़रूर बताएं। And thank you for watching this video and till we meet next time, जब तक हम दोबारा मिले, अपने आप से कहते रहिए कि I love myself. Thank you.